कोरोना माहमारी ने जिस तरीके से लोगों की जिन्दगी पर ब्रेक लगाया है उसी तरह लोगों के धंदे रोजगार पर भी फेक लगाया है बात करी जाए कच के 5000 साल पुराने अजरक प्रिंट कला की तो अजरक प्रिंट कला है वो 5000 साल पुरानी कला है जिसको रिवाईव करने के लिए यहां के जो अजरक पूर गाउं है वहां के जो भी कारीगर है वो जूज रहे हैं कितले काफी सालों से लेकिन जिस तरीके से कोरोना वाइरस ने कहर मचाया है उसके चलते ये धंदे रोजगार ठप पड़े हैं ये धंदा रोजगार सीधा प स्थानियों का दंदा रोजगार चलता है लगबख 500 जितने परिवार हैं इस गाहों में जिनक का सीधा दंदा रोजगार इस अजरक प्रिंट से जुड़ा हुआ है हमारी ये जो अजरक की कला है वो पाँच हजा साल पुरानी है और हमारे पास है ये वन्स परमपरा से चली आ रही है ये कला जो है पहले जमाने में यहां के जो किसान थे मवेशी चारक थे जो पसुपालन का काम करते थे उनकी औरते उनके मरद उनका ड्रेस जो बनता था वो इस कला से बनता था फिर जो बदला वाया उसमें ये कला फैसन में भी कई और फैसन के अंदर हमको भी कच्छो जनक बीमारियां मिली और अच्छा कासा बिजनस भी हो गया हमारे गाउं के अंदर करी 500 लोग काम करते हैं ये ब्लोग प्रिंटिंग अंडाइंग का और अभी ये जो पुराने जमाने के अंदर जो नेचरल डाइंग से होता था ऐसा काम यहां पर हो रहा है अभी ये जो बीमारी कोई 19 की और जो लोक टाउन हुआ उसकी वजह से हमारे काम काई सारे ठप हो गए इसके बाद अनलोग भी हुआ लेकिन जो हम चाहते थे ऐसी कोई दमान नहीं निकली कुछ बेपारी लोग जो ओर देते थे हम से माल बनवाते थे वह भी उन्होंने भी अपना ओर हॉल्ड प पैसा आजाता और यहां पर हमारी काम करने के साइकल चालू रहती वैसे दिमान नहीं है अभी अनलोग के बाद कोछ मोबाइल के ओपर फोटा वगएरा बेजते हैं कुछ लोगों का थोड़ा बहुत ऐसा पांच साथ परसं जैसा काम का चलता है से ज्यादा काम नहीं हो रह और हम यह चाते हैं अपिक्सा करते हैं सरकार से क्या कुछ योजना ऐसी बनाए जैसमें मार्केट में पैसा आए और मार्केट में लोग खरीद ने लगे तो हमको भी कुछ और मिले तो यह कुछ आगे चल सके कोरोना वाइरस की वज़े से यह दंदारोजगार एकदम ठब पड़ा है क्योंकि परेटक अभी कच में आ नहीं रहे हैं और ज्यादातार हर बात करी जाए तो अजरक प्रिंट से जुड़े हुए जो भी लोग हैं वो अभी बेरोजगारी से जूज रहे हैं कौशिक माठे कोज मोज़ दराता